हेलो Sagittarius, अभी हम Sagittarius की रीडिंग देखेंगे कि Sagittarius की लाइफ में क्या कुछ चल रहा है, ठीक है। अभी मैं लेकर आई हूँ Sagittarius की रीडिंग। काफी रिक्वेस्ट आ रही थी इसलिए मैं Sagittarius की रीडिंग बना रही हूँ। बाकी का जो मार्च मंथ है उसमें क्या एनर्जी है Sagittarius की और उसके पार्टनर की, ठीक है। पहले Sagittarius के कार्ड निकालेंगे, अभी उसके पार्टनर के कार्ड निकालेंगे, Sagittarius के पार्टनर के कार्ड निकालेंगे। बॉटम ऑफ the deck है नाइन ऑफ सोर्ड्स। देखिए, अगर मैं ओवरऑल एनर्जी देखूं तो यहाँ पर मुझे मैसेज मिल रहा है कि रातों को दोनों ही पार्टनर नहीं सो पा रहे हैं, बहुत परेशान हैं सोच सोच करके कि हमारा रिलेशनशिप कहाँ जा रहा है। बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है दोनों ही पार्टनर को और दोनों ही जो है खुशियाँ चाहते हैं। लेकिन हो सकता है कि अभी आप लोगों की बातें नहीं हो रही हो, आपके रिलेशनशिप में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा हो, इनजस्टिस आपके साथ में हो रहा हो, आपके पार्टनर सोचते हो मेरे साथ में जस्टिस नहीं हुआ और Sagittarius सोचते हैं कि उनके साथ में जस्टिस नहीं हुआ, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि दोनों ही पार्टनर जो हैं एक दूसरे के लिए ऐसा सोच रही हैं, रातों को सो नहीं पा रही हैं, सोच सोच करके बहुत टेंशन में है। ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी फील होती है, बहुत ज़्यादा जो है टेंशन में है, ऐसा मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। लोगों की बातों को सोच रहे हैं और उसके बारे में सोच सोच करके जो है परेशान हो रहे हैं कि लोग क्या कहेंगे, लोग क्या समझेंगे, मतलब लोग ऐसा सोचेंगे तो फिर हम कहाँ जाएंगे। इस तरह से जो है हो सकता है लोगों की बातों को सोच सोच करके काफी परेशान हो रहे हैं दोनों ही पार्टनर, ठीक है। I hope आपको कार्ड दिख रहे होंगे। तो मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ कि Sagittarius आपकी एनर्जी, मुझे यहाँ पर ये लग रहा है कि आपको ऐसा लगता है कि सारा बोझ मेरे ही कंधों पर आ गया है, सारा बोझ मैं ही झेल रहा हूँ या झेल रही हूँ, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। एनर्जी रिवर्स भी हो सकती है अगर आप क्रॉस वॉचर हैं तो, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि आपके साथ में जस्टिस तो हुआ ही नहीं है। अब मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन जो हैं वो आपकी तरफ आ रहे हैं और आपके साथ में जस्टिस करने की सोच रहे हैं। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपसे काफी एडिक्टेड हैं वो और डेविल एनर्जी में हैं, थर्ड पार्टी में हो सकते हैं या अपनी फैमिली में हो सकते हैं। तो यहाँ पर उनकी वजह से भी आपकी लाइफ में काफ़ी दिक्कतें आई हैं, फैमिली की वजह से भी। लेकिन मैं यहाँ पर ये देख पा रही हूँ कि काफ़ी जो है वो आपकी तरफ अट्रैक्शन फील करते हैं, आपकी ब्यूटी को देख करके काफ़ी अट्रैक्टेड हैं, ऐसा भी मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। लेकिन वो अभी आपके बारे में ऐसा अच्छा सोच रहे हैं, आपके साथ में जस्टिस करने की सोच रहे हैं। मैं यहाँ पर ये भी देख पा रही हूँ गाइज कि वो आपके साथ में अपनी एक फैमिली बनाना चाहते हैं, ठीक है। हो सकता है कि अभी तक उन्होंने ठीक से रिस्पॉन्स नहीं दिया हो, लेकिन अभी वो आपके साथ में हैप्पी फैमिली बनाना चाहते हैं, या वो अपनी फैमिली में आपसे बात करना चाहते हैं कि इसने काफ़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाई है, अभी मुझे काम करना चाहिए, मुझे सब कुछ जो है करना चाहिए। लेकिन मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आप मूव ऑन करने की सोच रहे हैं कि सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे कंधों पर आ गई है, मुझे मूव ऑन कर लेना चाहिए, मुझे अब इस रिलेशनशिप में नहीं रहना है, ऐसा मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन को कहीं ना कहीं समझ में आ रहा है कि आप इस रिलेशनशिप से बाहर निकलना चाहते हैं, आप मूव ऑन करना चाहते हैं, आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहती हैं, अपने ऊपर काम करना चाहती हैं। आपको शायद जो है अपने सपनों को पूरा करना है और आपके लिए सूर्योदय भी हो रहा है। आप जिस रास्ते पर आगे बढ़ना चाहते हैं वहां पर आपको सक्सेस ही सक्सेस मुझे नजर आ रही है और आप उस रास्ते पर आगे बढ़ेंगे तो आपको काफी नेम फेम भी मुझे मिलती हुई नजर आ रही है। तो आप अपने काम पर फोकस्ड रहना चाहते हैं, लेकिन आपको बर्डन लग रहा है कि सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे कंधों पर रहती है, इसलिए जो है मैं इस रिलेशनशिप से आउट हो जाता हूँ, सब टेंशन खत्म और मुझे बाहर निकलना चाहिए, ठीक है। आप सारा कुछ छोड़ करके झमेला और आगे बढ़ना चाहते हैं अपनी लाइफ में। तो ये आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं समझ में आ रहा है, आपके पर्सन जो है वो आपकी तरफ आ रहे हैं और आपके साथ में जस्टिस करना चाहते हैं, ठीक है। वो भी काफी सोच रहे हैं, काफी जो है टेंशन में हैं, सो नहीं पा रहे हैं, बहुत सोच रहे हैं, ठीक है। और अगर मैं आपके पर्सन की एनर्जी देखूं Sagittarius, तो मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन काफी मेडिटेट करते होंगे, हर्मिट मोड पर हैं, काफी अपने अंदर झांक रहे हैं, अपने आप में सुधार करने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि वो अपनी, अगर वो उन्होंने कभी पास्ट में गलतियां की हैं तो उनको भी सुधारने की कोशिश कर रहे हैं। हो सकता है कि उनको हेल्थ इशू भी हो जिसकी वजह से भी वो काफी परेशान हो और अभी वो एफर्ट्स लगाना चाहते हैं इस रिलेशनशिप में, ठीक है। हो सकता है कि पास्ट में उन्होंने इतना एफर्ट्स नहीं लगाया हो, लेकिन अभी वो एफर्ट्स लगाना चाहते हैं। मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि वो अभी सब कुछ अचीव भी करना चाहते हैं, यानी कि जो सक्सेस उनको चाहिए थी वो सक्सेस भी अचीव करना चाहते हैं। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है गाइस कि इस रिलेशनशिप पर भी काम करना चाहते हैं, वो अप, आपको अपनी लाइफ में लाना चाहते हैं और बाय हुक बाय क्रुक किसी भी तरह से आपको अपनी लाइफ में लाना चाहते हैं। हो सकता है इसके लिए आपके साथ में बात भी करें, हो सकता है कि आपके साथ में हॉट टॉक्स भी हो जाएं, हो सकता है कि वो बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में आपसे बात करें और मीनिंग कुछ और निकले और कहना कुछ और चाहते हों। मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि वो आपके साथ में रिकंसाइल करना चाहते हैं और बहुत टेंशन में हैं, ठीक है। और यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि और जिससे क्या होगा कि आपका समय भी बदलेगा, ठीक है। ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि टेंशन नहीं लेना है, ठीक है, और सब कुछ ठीक होगा।
एफर्ट्स लगाना चाहते हैं दोनों ही पार्टनर, ठीक है। चलिए देखते हैं मैसेज आपके लिए। आपको एंजल देखते हैं, ठीक है। देखिए उनको ये पता है कि उन्होंने चॉइसेस जो है अपनी डिफरेंट बना ली थी, इसी वजह से आपकी लाइफ में दिक्कतें आ रही हैं। ये उनको सब कुछ समझ में आ रहा है, मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। कभी-कभी वो सोचते हैं कि आप उनसे जो है डिफरेंट है, ठीक है, आपका सोचने समझने का नजरिया ही अलग है। फिर ये सोचते हैं कि मैंने सब कुछ बिगाड़ दिया है और इसी वजह से मैं सब कुछ ठीक भी करना चाहता हूँ, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मैं चीज़ों को कैसे ठीक करूँ, कैसे बेटर करूँ, ऐसा भी ये सोच रहे हैं। लेकिन मुझे यहाँ पर एडिक्टेड भी दिखाई दे रहे हैं, आपकी तरफ ज़्यादा अट्रैक्शन फील करते हैं, ऐसा मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। झूठ बहुत बोलते हैं आपके पर्सन, हद से ज़्यादा झूठ बोलते हैं। वो कहते हैं कि मुझे झूठ बोलने में आसानी होती है, सच बोलना मेरे लिए बहुत टफ काम है, इसलिए मैं आसानी से झूठ बोल जाता हूँ, ठीक है। आपके पर्सन जो है वो बहुत ज़्यादा झूठ बोलते हैं। दूसरा, आपकी ब्यूटी उनके अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है, ऐसा वो कह रहे हैं, ठीक है। तो अट्रैक्शन मुझे यहाँ पर ज़्यादा दिखाई दे रहा है। अगर मैं बताना चाहूँ कि आपके पर्सन के साइन क्या हैं, तो हो सकता है कि टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न हो सकते हैं, या एरीज, लियो, Sagittarius हो सकते हैं, या फिर जो है पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो हो सकते हैं, ठीक है, जेमिनाई हो सकते हैं। तो ये थी गाइस आपकी reading. I hope guys reading आपसे रेजोनेट हुई। रेजोनेट तो please do like, share and subscribe my channel. Thanks for watching. Till next video, take care, bye bye.